Hello guys, nice to meet you again. Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बेटा आ, सेल के सेकेंड लार्जेस्ट सेल ऑर्गेनेल के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है mitochondria. ओके सो बेटा mitochondria को power house of the cell बोला जाता है। तो इसका क्या नेम है बेटा? तो power house of the cell. What I am say, it is a known as powerhouse of the cell. Why we say that it is a powerhouse of the cell, इसको हम समझेंगे और जानेंगे। तो पहले ये समझ लेते हैं बेटा, mitochondria जो आपके सामने मैंने एक सेल का स्ट्रक्चर शो किया है जिसमें न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, सेल ऑर्गेनेल है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स दिख रही है, सेल मेम्ब्रेन भी दिख रही है, mitochondria यहाँ पे इंडिकेट किया गया है, न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस कंटेंट डीएनए मतलब फाइबर जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है, न्यूक्लियोलस है। तो इस सेल के अंदर हमें किसकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करना है बेटा? तो mitochondria के बारे में डिबेट करना है। तो what is a mitochondria and where it is found and who is the discovered it, किसने इसे ढूंढा था, किसने इसे देखा था सबसे पहले? तो उस ग्रेट साइंटिस्ट का नाम है बेटा mitochondria were first seen by Kolliker. What I'm say, Kolliker. Mitochondria first seen by Kolliker. Kolliker ने सबसे पहले इस mitochondria को क्या किया था, डिस्कवर किया था या देखा था, विजिट किया था। ओके, ड्यूरिंग अगर पूछा जाए तो क्या ड्यूरिंग के पीरियड बताओगे बेटा? तो 1880 बता सकते हो। ड्यूरिंग 1880 में कोलिकर ने mitochondria को मसल सेल में, इंसेक्ट के मसल सेल में डिस्कवर किया था। Okay, but the term mitochondria was given by another scientist. जो mitochondria का नाम है, जो टर्म है, इसको किसी अदर साइंटिस्ट ने बताया। उस साइंटिस्ट का नाम है बेटा Benda. What I am say, Benda, B E N D A. कब दिया था बेटा? तो 1897 में बेंडा ने इस स्ट्रक्चर को, जिसे power house of the cell कहते हैं, जिसको कोलिकर ने 1880 में muscle cell of the insect में ढूंढ निकाला था, उसका नाम बेंडा ने रखा mitochondria. ओके, आगे बढ़ते हैं। अब बात करें कि ये mitochondria हमें कहाँ मिलेगा, अकरेंस की बात करें या found, where it is found या what is the occurrence of mitochondria, तो आप बोलोगे inside the cell of the cytoplasm, but there are many type of cell. You also read now, I know that आप लोग को पता होगा। जैसे कि हम जानते हैं प्रोकैरियोटिक सेल बेटा, ओके, यूकैरियोटिक भी जानते हैं और एरोबिक और एनरोबिक। क्या आप ये टर्म सुने हैं? एनएरोबिक, राइट। तो पहला मैंने बोला प्रोकैरियोटिक सेल, ओके, दूसरा मैंने बोला यूकैरियोटिक सेल बेटा, और तीसरा मैं नाम ले रहा हूं and, uh, aerobic cell and anaerobic cell. There are four type of cell on the basis of and different, ठीक है। देखो डेवलपमेंट ऑफ न्यूक्लियस के बेस पे प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक को मैंने बताया था बेटा, प्रो मतलब बिगनिंग, ओके, कैरियोटिक का मतलब कैरियन से है जिसको न्यूक्लियस बोलते हैं, मतलब बिगनिंग न्यूक्लियस, जिस सेल के अंदर बिगनिंग न्यूक्लियस है उसे प्रोकैरियोटिक बोलेंगे। यूकैरियोटिक का मतलब हो गया well develop, okay, a cell have which, uh, which cell have well developed nucleus is known as eukaryotic, okay. After that aerobic और एनरोबिक। एरोबिक का मतलब हो गया बेटा जो सेल ऑक्सीजन यूज करके एनर्जी का फॉर्मेशन करता हो उस सेल को हम बोलते हैं एरोबिक, ठीक है। और जो cell, a cell which does not use oxygen, okay, oxygen का यूज नहीं करता है, बिना ऑक्सीजन का ये एनर्जी को फॉर्मेशन कर पाता है फूड का ब्रेकडाउन करके, उस सेल को बोला जाता है बेटा एनरोबिक। तो बताओ कि mitochondria क्या प्रोकैरियोटिक में पाया जाएगा? नहीं पाया जाएगा। क्या यूकैरियोटिक में पाया जाएगा? हाँ पाया जाएगा। अब देखो बेटा यूकैरियोटिक जो है वो दो टाइप के हो जाएंगे, aerobic eukaryotic, anaerobic eukaryotic cell. तो देखो बेटा एनरोबिक में ऑक्सीजन का यूज नहीं हो रहा है, इसलिए एनरोबिक यूकैरियोटिक सेल में mitochondria नहीं पाया जाएगा, ये पाया जाएगा सिर्फ aerobic, okay, aerobic eukaryotic cell में mitochondria ऑब्टेन होता है। तो ये रहा पोजीशन की वेयर mitochondria आर फाउंड, तो the they are present in all aerobic eukaryotic cell, okay, and where they are absent, कहां ये नहीं पाए जाएंगे, तो you can say that they are absent in prokaryotic cell and aerobic eukaryotic cell, okay, and mammalian RBC, inside the RBC में भी नहीं पाया जाएगा, ओके। उसके बाद से हम इसकी अगर शेप की बात करें तो what is the shape of mitochondria, तो आप देख रहे होगे स्ट्रक्चर्स आपके स्क्रीन पे है। देखो mitochondria have own DNA, ये तो अभी बाद में बात करते हैं, बट इसकी शेप की बात करो तो ये वेरी करते हैं बेटा, बहुत सारे शेप में हो सकते हैं, थ्रेड लाइक हो सकते हैं, स्फेरिकल हो सकते हैं, रॉड शेप के हो सकते हैं। मैंने क्या-क्या नाम बता रहा हूं आपको, तो देखो बेटा मैं बोल रहा हूं the shape of the mitochondria are, बोल सकते हो रॉड शेप, ओके, सेकंड आप बता सकते हो स्फेरिकल, थर्ड आप बता सकते हो थ्रेड लाइक। या तो रॉड लाइक शेप होगा, या तो स्फेरिकल होगा, या तो थ्रेड लाइक होगा, या तो ग्रेन्युलर शेप भी हो सकता है। और ज्यादा कॉमन शेप का जो नाम लिखा जाता है, जो लिखते हैं कि mitochondria are success, ठीक है, क्या शेप बोलते हैं, सक्सेस शेप। बट क्यों? क्योंकि इसमें ग्रेन्यूल्स होते हैं, many granule, these may be granular, ठीक है, filamentous, rod shape, spherical and thread like. Okay, फिर तो ये तो रहा बेटा इसके शेप की बात की है। अगर हम बात करें कि कितने लेयर्स ये बाउंडेड है, जैसे इसकी कवरिंग जो है सेल के अंदर जो mitochondria पाया जा रहा है, जिसे power house of the cell कहा जा रहा है बेटा, तो ये कितने लेयर से बाउंडेड है? तो mitochondria are bounded by two membrane, it is bounded by two membrane, ठीक है, तो इसलिए बोला जाता है it is a double membranous structure. इसे हम क्या बोलते हैं, mitochondria are cell organelle which is double membranous structure because it is bounded by double membrane. Okay, आप देखोगे जो आउटर मेम्ब्रेन है बेटा वो क्या है, वो, अ, स्मूथ है, प्लेन है, ठीक है, बट जो इनर मेम्ब्रेन है वो ज्यादा से ज्यादा क्या दिख रहा है आपको, फोल्डेड है। क्या है बेटा, it is a folded. जो आउट इनर मेम्ब्रेन है it is a folded membrane, okay, like that. तो यहाँ पे इस, आ, ये कंप्यूटर वाला डायग्राम में भी देख सकते हो कि फोल्डेड है, और जो मैं बना रहा हूँ इसमें भी फोल्डेड है, ठीक है। तो आउटर मेम्ब्रेन इज स्मूथ, जो आउट, आउटर मेम्ब्रेन है स्मूथ है, कैसा है, स्मूथ है, राइट, पोरस है। और क्या कह सकते हो कि पोरस है। पोरस का मतलब ये इसमें होल्स पाए जाते हैं, ठीक है, एंड फ्रीली, इसके वजह से ये फ्रीली परमेबल मेम्ब्रेन कहलाएगा। कैसा मेम्ब्रेन है, outer membrane freely permeable membrane है, ठीक है। Outer membrane is a porous, smooth and freely permeable. देखो बेटा, जो सेल की वॉल होती है समझ जाओ दरवाजे की तरह होती है, ठीक है। तो there are four type of दरवाजा, जिसमें कोई भी एक दरवाजा ऐसे होते हैं जहां से किसी की भी एंट्री हो सकती है, कोई भी आ सकता है, कोई भी जा सकता है। एक दरवाजा ऐसे होते हैं जिसमें सिलेक्शन होती है कि आप जा सकते हो, आप नहीं जा सकते हो, ठीक है।
उसमें स्पेशल, और एक दरवाजा ऐसी होती है जो यूजफुल है उसे अलाउ करेगा और जो यूजफुल नहीं है उसे अलाउ नहीं करेगा, और एक दरवाजा ऐसी होगी जिसमें किसी को अलाउ नहीं होता है आना जाना, ठीक है। तो सिमिलरली इसी तरह जो ऑर्गेनेल्स होते हैं, जो सेल्स होते हैं, उनके जो बाउंडिंग कवरिंग है, आउटर मेम्ब्रेन है, जैसे सेल मेम्ब्रेन या ये तो अलग चीज़ है, ठीक है। तो स-, जो mitochondria है जिसकी आउटर मेम्ब्रेन और inner membrane, there are two type of membrane, जिसमें से आउटर मेम्ब्रेन जो है वो परमेबल मेम्ब्रेन है, ठीक है। यहाँ पे जो आउट, अ, लेयरिंग होती है बेटा वो फोर टाइप की होती है, अ, permeable, semi permeable, selective permeable and impermeable. Okay, impermeable में क्या होता है कि there are, impermeable में कोई भी, अ, सब्सटेंस इन एंड आउट नहीं हो सकता है। सेमी परमेबल में क्या है कि, अ, जो मेम्ब्रेन्स हैं उनमें इन एंड आउट हो सकते हैं। सेमी परमेबल में, अ, जैसे कि क्या होगा, जो यूजफुल है वो आएगा, जो अनयूजफुल है वो नहीं आएगा। सेलेक्टिव परमेबल में यूज सेलेक्ट करेगा एंड परमेबल में सबको आने जाने देता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि जो mitochondria का आउटर मेम्ब्रेन है वो क्या है बेटा, पोरस है, स्मूथ है, परमेबल है। परमेबल का मतलब किसी भी सब्सटेंस को आने जाने देता है। अब बात करें हम इनर मेम्ब्रेन की, तो बेटा जो इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है, आ, इनर मेम्ब्रेन जो है ये क्या हो सकता है, सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन है। ये परमेबल नहीं है, ये सभी को आने जाने नहीं देता, ये सेलेक्ट करता है, जो यूजफुल है वो इन होगा, जो अनयूजफुल है वो आउट इन नहीं हो सकता है, ठीक है। और ये फिंगर लाइक, इसके जो इतने फोल्डेड होते हैं कि ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स डायग्राम में, कंप्यूटर वाले डायग्राम में भी देख सकते हो, ये इतने फोल्डेड हो जा रहे हैं बेटा कि ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स बना देते हैं, ठीक है। तो जो इनर मेम्ब्रेन है फिंगर लाइक, इसमें क्या हो जाता है, फोल्डेड हो जाता है, जिसकी वजह से ये, आ, क्या कहलाते हैं, क्रिस्टे। तो inner membrane is too much folded and folded like, uh, folded into finger like, okay process, this is known as cristae. इसको क्या बोला जाएगा, क्रिस्टे। यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा, मैट्रिक्स क्रिस्टे अलग होता है, इस जो फोल्डेड लेयर है इसको हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टे बोलते हैं, राइट। और इसमें जो फ्लूइड मिलेगा, जो, अ, अ, mitochondria के इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो लिक्विड फ्लूइड, मतलब सेल के अंदर जो मिलता है फ्लूइड उसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं। न्यूक्लियस के अंदर जो फ्लूइड मिलता है बेटा उसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं, दोनों को मिला के प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। इसी तरह mitochondria के अंदर जो फ्लूइड मिलेगा उसे हम क्या बोला जाएगा, मैट्रिक्स बोला जाएगा, या स्ट्रोमा। तो किसमें बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट में। और यहाँ क्या कहलाएगा? मैट्रिक्स कहलाएगा। ठीक है, increase the surface area. Okay, तो ये हमने जाना कि आउटर मेम्ब्रेन जो होते हैं परमेबल होते हैं, इनर मेम्ब्रेन जो होते हैं वो सेलेक्टिव परमेबल होते हैं, राइट। आफ्टर that जो आउटर मेम्ब्रेन है वो क्या है? स्मूथ है। इनर मेम्ब्रेन जो है वो क्या है? फोल्डेड है, और इतना फोल्डेड है कि फिंगर लाइक हो जाते हैं, और ये क्या कहलाते हैं? क्रिस्टे। इनको क्या बोलते हैं बेटा? क्रिस्टे कहते हैं। ठीक है, इनर मेम्ब्रेन जो है, two membrane each mitochondria are separated by narrow space. Inner membrane और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस पाया जाता है। इन स्पेस को हम बोलते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। क्या बोलते हैं? या आउटर चेम्बर। इसको आउटर चेम्बर कह लीजिए या इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कह लीजिए। It contain homogeneous fluid. इसके अंदर भी फ्लूइड भरे होते हैं जिसे होमोजीनियस फ्लूइड कहते हैं। ठीक है, the space between the cristae is called inner chamber and inner chamber of mitochondria filled the circular and dense proteinaceous mitochondrial matrix. मतलब क्या कह रहे हैं कि आउटर चेंबर, देखो inner membrane, outer membrane and inner membrane के बीच में जो गैपिंग आएगी उसको इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहा जाएगा या आउटर मेम्ब्रेन कहेंगे। ठीक है, it contain clear and homogeneous fluid. इसमें आ, मतलब कलरलेस होगा, कोई कलर नहीं होगा, होमोजीनियस फ्लूइड होगा। ठीक है, जिसे हम क्या बोल सकते हैं? इन और आउटर चेंबर। ठीक है, और जो इनर मेम्ब्रेन के अंदर की पार्ट है उसे हम क्या बोलेंगे? Inner chamber. Inner chamber में प्रोटीनियस फ्लूइड मिलेगा जिसका नाम दिया गया है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स या ओनली मैट्रिक्स भी कह सकते हैं। ठीक है, ये रिस्पिरेटरी एंजाइम्स होते हैं जो क्रेब्स साइकिल्स में वर्क करते हैं। किसमें वर्क करेंगे? रिस्पिरेटरी एंजाइम्स पाए जाएंगे इसमें जो क्रेब्स साइकिल्स में वर्क करेंगे। कौन सी साइकिल बेटा? क्रेब्स। क्रेब्स साइकिल में ही वर्क करते हैं, वर्क करते हैं। It also has ribosome and number of circular and naked DNA molecules inside it. जो mitochondria ऐसी सेल ऑर्गेनेल है जिसके पास खुद का सिंगल सर्कुलर डीएनए मिलेगा और राइबोसोम्स मिलेंगे जो सेवेंटी एस टाइप के होंगे। ठीक है, इसलिए इसको सेल्फ रेप्लिकेटिंग बॉडी भी बोलते हैं, सेल्फ ऑटोनोमस बॉडी भी कह सकते हैं। Okay, inner membrane folded and large surface area generate ATP. Inner membrane folded होते हैं और एरिया, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, जिसके वजह से ये ज्यादा से ज्यादा क्या कर पाता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का जनरेशन कर पाता है। एटीपी, एटीपी को आ, क्या फुल फॉर्म बोलते हैं? Adeno, adenosine, adeno S I N E sine triphosphate.
Okay, adenosine triphosphate, ठीक है। The energy required for various chemical activities needs for life, hence mitochondria also known as powerhouse of the cell, ठीक है। Mitochondria he power house of the cell इसलिए कहलाता है क्योंकि इसमें एनर्जी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, या स्टोरेज बैटरी के नाम से भी इसको हम बोल सकते हैं। और एटीपी को हम किस नाम से जानते हैं? Energy currency of the cell. ATP is also known as energy currency of the cell which carry various activity for life. Okay, तो ये हमारा mitochondria का कुछ कॉन्सेप्ट है। तो मैंने क्या क्या बताया बेटा? मैंने ये बताया कि सबसे पहले एक बार रिवीजन कर लेते हैं। Mitochondria को हम power house of the cell कहते हैं या स्टोरेज बैटरी के नाम से भी इसको हम जानते हैं। तो what I am say, it is a storage battery. इसको क्या कह सकते हैं? Storage battery, right. And mitochondria की डिस्कवरी कोलिकर ने किया था और बेंडा ने इसे टर्म दिया था। ओके, mitochondria कहाँ पाए जाते हैं? तो ये प्रोकैरियोटिक में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, ये पाए जाते हैं यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक के कौन से टाइप के सेल में? एरोबिक, जिसमें ऑक्सीजन यूज होता है। जिस और जिस यूकैरियोटिक के सेल में ऑक्सीजन यूज नहीं होता है वहां mitochondria नहीं पाया जाता है। और क्या, क्या बोल सकते हो, what is the location of mitochondria? तो it is found inside the cell of the cytoplasm in anaerobic eukaryotic cell. Okay, फिर मैंने शेप की बात किया था, तो सक्सेस शेप के होते हैं क्योंकि इसमें रॉड शेप, स्फेरिकल शेप या थ्रेड लाइक शेप हो सकते हैं। और ये डबल लेयर से बाउंडेड है, ठीक है, outer membrane and inner membrane. Outer membrane क्या होता है? स्मूथ होता है। Okay, outer membrane is smooth, porous, जिसके वजह से ये परमेबल हो जाता है। परमेबल का मतलब क्या होता है? ऑल सब्सटेंस को इन एंड आउट होने देता है। कौन? Outer membrane. But it is bounded by double membrane, so outer membrane is a por, uh, permeable and porous and smooth, but inner membrane is a, inner membrane जो होगा बेटा वो फोल्डेड होता है और इतना फोल्डेड होता है कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शन फॉर्म कर देता है, जिससे सरफेस एरिया बढ़ जाती है और एटीपी का ज्यादा से ज्यादा जनरेशन कर पाता है। और ये सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन होता है जो सिर्फ उन्हीं सब्सटेंस को इन एंड आउट होता है जो इसके रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। और Krebs cycle occur in inside the mitochondria, okay, and ETS cycle also. It जब क्रेब्स साइकिल चलती है तो क्या बनता है? एटीपी बनता है, जिसे एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलते हैं, जिसे energy currency of the cell बोलते हैं। और इनर मेम्ब्रेन को क्रिस्टे के नाम से जानते हैं। रही बात इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस पाया जाएगा उसे बोला जाएगा इंटर इंटर मेम्ब्रेन स्पेस बोलते हैं। और इसमें होमोजेनियस ट्रांसपेरेंट फ्लूइड पाए जाते हैं और similarly proteinaceous fluid inside the inner membrane पाए जाते हैं, ठीक है। Inner chamber and outer chamber आपको समझ में आ जाएगा कि इनर चैम्बर किसे कह रहे हैं एंड आउटर चैम्बर हम किसे कह रहे हैं, ठीक है। तो और सबसे मेन पॉइंट, ये ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जिसमें खुद का डीएनए, सर्कुलर डीएनए पाया जाएगा जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन होता है, एंड राइबोसोम्स पाया जाएगा जो खुद अपनी प्रोटीन बना पाएगा, इसलिए सेमी ऑटोनोमस बॉडी भी mitochondria को हम कहते हैं। ओके, तो mitochondria has own DNA and ribosomes. Okay, inner membrane is folded inside the form of, uh, chamber is called cristae and double layer से बाउंडेड होता है, पावर हाउस ऑफ द सेल कहते हैं, और जो एनर्जी फॉर्मेशन करता है वो in the form of ATP करता है। फंक्शन की बात करें, what is the function of mitochondria, तो बोल सकते हो कि mitochondria maintain biochemical factories where food is oxidise into energy form. Okay, they provide important intermediate for synthesis several biochemicals like, uh, steroid या क्लोरोफिल एक्सेट्रा। क्लोरोफिल का फॉर्मेशन भी mitochondria ही कर देता है। Synthesis of many amino acid occur in the mitochondria. They capable to self, uh, duplicating या replicating because they have DNA and RNA and ribosome and some enzymes. Okay, and it is a semi autonomous organelle. Thank you.